जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Satvik Mann में। आजकल हर इंसान की चाहत होती है कि उसे हर काम में सफलता मिले, उसका घर सुख शांति समृद्धि से भरा रहे, घर धन धान से भरा रहे। इसके लिए वो दिन रात कड़ी मेहनत करता है, विदेशों में पैसा कमाता है, घर में पैसा कमाता है, इसके बावजूद भी उसे सफलता नहीं मिलती। कई बार ऐसा देखा जाता है कि पैसा तो अच्छा खासा कमा लेते हैं, लेकिन घर में पैसा आता भी है वो टिकता नहीं है, जिसकी वजह से इंसान को आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है। कभी-कभी हम पैसे रखते और गिनते समय जाने अनजाने ऐसी गलतियां कर जाते हैं जिसके कारण माँ लक्ष्मी नाराज़ हो जाती है और इन गलतियों का हमें पता भी नहीं चलता। सनातन धर्म में लक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है, इसीलिए धन का जो भी रूप है उसमें माँ लक्ष्मी का वास होता है। धन होने पर भी माँ लक्ष्मी किसी न किसी कारण इंसान से क्रोधित हो जाती हैं। कुछ लोग शास्त्र के नियमों का पालन करते हैं, इसके लिए वो घर में तुलसी का पौधा लगाते हैं, तुलसी की सुबह शाम पूजा करते हैं, तुलसी पर दिया जलाते हैं ताकि उनके घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहे, माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहे और जीवन में कभी भी धन की कमी ना हो। कहा जाता है जिस घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है वहाँ सुख समृद्धि बनी रहती है और धन की कभी कमी नहीं होती। यदि माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती है तो घर में दरिद्रता आती है। बहुत से लोग पैसा कमाने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं, पैसा आता भी है लेकिन पैसा टिकता नहीं है। ऐसे में माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए और पैसा घर में टिकने के लिए हमें पूजा के साथ साथ वास्तु के कुछ नियमों का पालन करना भी बहुत ज़रूरी होता है और रोज़मर्रा की जो हमारी आदतें हैं उन आदतों को भी बदल देना चाहिए, क्योंकि अगर हम अपनी आदतें नहीं बदलते हैं तो ऐसा करने से भी माँ लक्ष्मी नाराज़ होती हैं। तो चलिए जानते हैं आज के इस वीडियो में पैसे रखते और गिनते समय किन गलतियों से बचना चाहिए और कौन सी वो रोज़मर्रा की हमारी आदतें हैं जिनके कारण माँ लक्ष्मी हमसे नाराज़ होती हैं, उन आदतों को बदल देना चाहिए। कई बार लोगों के नोट गिनने के कारण ही उन्हें आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है। जी हाँ, बहुत से लोग नोट गिनते समय अपने उंगली अंगूठे में थूक का इस्तेमाल करते हैं ताकि वो चिपके हुए नोटों को अलग कर सके। ऐसा करने से ना केवल माँ लक्ष्मी नाराज़ होती हैं बल्कि घर में दरिद्रता का भी वास होता है, धन का अपमान होता है। इसके अलावा आप कई बीमारियों का कारण भी बन सकते हैं, क्योंकि नोट कई हाथों से गुजरते हैं, बहुत सी गंदी जगह पर नोट रखे हुए होते हैं। ऐसे पे नोटों पर लगी गंदगी, वायरस, कीटाणु आपके शरीर में प्रवेश करते हैं। तो आगे से हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप नोट गिने तो कभी भी थूक का इस्तेमाल ना करें। बहुत से लोग पर्स में पैसे के साथ साथ ट्रांजेक्शन और बिल की पर्चियाँ भी रखते हैं, तो अपने पर्स में फालतू के कागज़ ना रखें। बिल भरने के बाद अपने बिल की पर्चियाँ, ट्रांजेक्शन की पर्चियों को पर्स में से हटा दें। हमेशा पर्स में पैसे रखें। बहुत से लोग पर्स में नोटों को मोड़ तोड़ कर ठूस ठूस कर रखते हैं। ये गलती करने से पैसा घर में नहीं आता बल्कि पैसा आपका रुकने लगता है और आपको आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है। इसीलिए पर्स को हमेशा साफ सुथरा रखें, पर्स में पैसों को सही तरीके से रखें। बहुत से लोग पर्स में खाने पीने की चीज़ें रखते हैं, खाने पीने की चीज़ें पर्स में नहीं रखनी चाहिए, ऐसा करना शुभ नहीं माना जाता, इसलिए ऐसा करने से बचना चाहिए। कभी भी ज़रूरतमंदी को या गरीब को पैसा फेंक कर नहीं देना चाहिए। शास्त्र कहता है जिस घर में संतों का, निर्धनों का निरादर होता है उस घर में माँ लक्ष्मी का वास नहीं होता उस घर से माँ लक्ष्मी हमेशा रूठ कर चली जाती है। इसीलिए जब भी आप कभी किसी संत को, किसी गरीब को दान देते हैं तो उन्हें इज्जत के साथ देना चाहिए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और घर में सदैव सुख समृद्धि का वास होता है। नोटों पर कभी भी खाने पीने की चीज़ें नहीं रखनी चाहिए, ना ही नोट और सिक्कों को इधर उधर फेंकना चाहिए। हमेशा उनको संभाल कर रखना चाहिए। रात को सोते समय अपने सिरहाने पर पर्स रखकर नहीं सोना चाहिए। पैसे हमेशा अपनी अलमारी में, तिजोरी में, जहाँ पर भी आप रखते हैं वहाँ पर रखें। साथ ही पर्स में नोटों को कभी भी मोड़ तोड़ कर ना रखें। ऐसा वास्तु के हिसाब से शुभ नहीं माना जाता। सो फ्रेंड, इंसान की ये रोज़मर्रा की छोटी छोटी सी आदतें ही उसे आर्थिक तंगी का सामना करने पर मजबूर करती हैं। अगर आप में भी ये आदतें हैं तो अपनी इन आदतों को बदल दीजिए। उम्मीद करती हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप सबके लिए यूज़फुल होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो और आपको लगा हो कि आपको कोई जानकारी मिली है तो वीडियो को फ्रेंड फैमिली के साथ में लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल पर पहली बार मेरी आवाज़ सुन रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि ये ऐसी और जानकारी आपको मिलती रहे। तो चलिए मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।